Hello doctors, my name is Sachin Silan. Welcome to my YouTube channel vlda_adda. आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Livestock and Products Management के कुछ one liner most important points का सेकंड पार्ट। इस वीडियो का पहला पार्ट हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगा, नहीं तो हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस पहले पार्ट का भी लिंक दे देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो चलिए गाइज, अब हम शुरू करते हैं some important points of cattle. Cattle का साइंटिफिक नेम होता है बोस इंडिकस और इसमें 60 क्रोमोसोम होते हैं। कैटल और गोट में सेम होते हैं 60 क्रोमोसोम्स। नेक्स्ट पॉइंट है, लीडिंग स्टेट जो है इंडिया में वो वेस्ट बंगाल है। कैटल्स की पॉपुलेशन के बारे में अगर हम जिक्र करें तो हरियाणा में सबसे ज़्यादा कैटल्स होती हैं सिरसा में, और हरियाणा में सबसे कम होती हैं कैटल्स मेवात में। नेक्स्ट है, ड्रेसिंग परसेंटेज जो है कैटल की वो 50% है। आइडल ड्राई पीरियड होता है जो कैटल के लिए वो 60 डेज़ का है और इसका टेम्परेचर 101.5 डिग्री फ़ारेनहाइट रहता है। सर्विस पीरियड कैटल में 85 डेज़ का होगा। कास्ट्रेशन एज जो है इसके काफ की वो 8 टू 12 वीक्स होगी। देखो यहाँ पे सर्जिकल मेथड दिया गया है 8 टू 12 वीक्स, और जो बर्डी जो मेथड है वो 8 टू 12 मंथ्स का है। नेक्स्ट है, रेस्पायरेशन रेट जो होता है इस कैटल में वो 18 टू 13 पर मिनट का रहता है। पल्स रेट इसमें 48 टू 84 पर मिनट के हिसाब से चलता है। जो जर्सी ब्रीड है कैटल की उसकी मैक्सिमम फैट परसेंटेज होती है जो कि 5% है, और लॉन्गेस्ट लैक्टेशन यील्ड भी इसी ब्रीड की रहती है। नेक्स्ट है, बेस्ट ड्यूअल पर्पस ब्रीड जो है वो हरियाणा है। जो बेस्ट ड्रोट पर्पस ब्रीड है कैटल की वो अमृत महल है। नेक्स्ट है, हैवीएस्ट ब्रीड इज कांकरेज और it is also famous for its सवाई चाल। जो कांकरेज है वो सबसे हैवीएस्ट ब्रीड भी है और ये सवाई चाल की वजह से भी फेमस है। Most beautiful breed is Ayrshire. Cattle की ही ब्रीड है ये जो सबसे ज़्यादा सुंदर है बाकी सभी ब्रीड्स के कंपैरिजन में। लाइटेस्ट ब्रीड जो है कैटल की वो वेचूर है। जो प्योर वाइट ब्रीड होती है कैटल की वो ओंगोल होती है। नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो मोस्ट हीट टॉलरेंस जो ब्रीड है कैटल की वो थार पार्कर है अगर हम इंडियन कैटल की बात करें, और एग्जॉटिक कैटल जो है जो सबसे ज़्यादा हीट टॉलरेट कर सकती है वो ब्राउन स्विस है। नेक्स्ट है, first cross breed Indian cattle जो थी उसका नाम टेलर रखा गया था। इसके आगे एक्ट ऑफ मेटिंग और पार्चुरेशन जो होता है कैटल में, एक्ट ऑफ मेटिंग को बोलते हैं सर्विंग और पार्चुरेशन को बोलते हैं काविंग। जो साहिवाल जो है वो सबसे बेस्ट मिल्क ब्रीड है इंडिया की अगर हम बात करें तो, और एग्जॉटिक कैटल में सबसे बढ़िया मिल्क ब्रीड एच एफ को बोला गया है।
अब कुछ और पॉइंट्स बफलो के बारे में। बफलो का साइंटिफिक नाम है बुबेलस बुबेलिस। इसमें 50 क्रोमोसोम्स होते हैं। जो लीडिंग कंट्री है इसकी वो इंडिया है और इंडिया में सबसे ज़्यादा स्टेट में होती है यूपी में। अगर हरियाणा की बात करें तो सबसे ज़्यादा हिसार में पाई जाती हैं बफलो और सबसे कम पाई जाती हैं पंचकुला में। नेक्स्ट इसका जो सेंटर है C I R B Central Institute for Buffalo Research, ये इस्टेब्लिश्ड हुआ था 1985 में हिसार में। जो इसकी प्यूबर्टी एज होती है वो 24 टू 30 मंथ्स की होती है। इसमें ये प्यूबर्टी गेन कर लेती है। कास्ट्रेशन इसकी जो है वो should be done at 8 to 12 months, जो बड़ी जो मेथड के द्वारा की जाएगी। वीनिंग एज होती है इसकी काफ की वो 3 मंथ्स की होती है और इसका सर्विस पीरियड जो है वो भी 85 डेज का होता है, same as cattle. Lactation period है इसका जो वो 305 डेज का रहता है। इसमें ड्रेसिंग परसेंटेज रहती है 50 टू 55%। ड्राई पीरियड इसमें भी कैटल के जैसे ही 60 डेज का रहता है। इसकी साउंड को बोलते हैं बेलोविंग और इसका जो हाउस होता है उसको बार्न या फिर बायर बोला जाता है। इसमें जो मेटिंग और पार्चुरेशन होती है वो सेम एज कैटल, सर्विंग और काविंग बोला जाता है रिस्पेक्टिवली। मेटिंग को सर्विंग और पार्चुरेशन को काविंग।
नेक्स्ट पॉइंट हमारा नीली रावी। नीली रावी जो है उसको पंचकल्याणी और पंचभद्रा भी बोला जाता है। इसका सबसे कम फैट परसेंटेज रहता है बाकी सारी ब्रीड्स के कंपैरिजन में, जैसा कि हमने पहले भी पढ़ा है। नेक्स्ट है भदावरी ब्रीड जो है उसका मैक्सिमम फैट परसेंटेज होता है जो कि 14% है उसके मिल्क में, और ये कॉपर कलर की होती है, ये भी हमने पहले पढ़ लिया। जो पहली बफ थी क्लोन बनाया गया जिसका, वो 2009 में बना था और उसका नाम था गरिमा, और ये एन डी आर आई करनाल में बनाया गया था। जो पहला आई वी एफ बफ काफ था वो उसका नाम था प्रथम, और ये 1987 में बनाया गया था। नेक्स्ट पॉइंट हमारा मेहसाना ब्रीड जो है वो has the maximum lactation length. Mehsana breed की सबसे ज़्यादा लंबी लैक्टेशन लेंथ रहती है। नेक्स्ट है जाफराबादी जो है वो हैवीएस्ट बफ ब्रीड है, और जो टोडा ब्रीड है वो सबसे मोस्ट वायलेंट ब्रीड है, जैसा कि हमने पहले डिस्कस किया है। Toda breed is the fighting breed of buffalo. Next point हमारा हॉर्सेज के बारे में। हॉर्स का साइंटिफिक नाम है इक्वस कोबेलस। इसमें 64 क्रोमोसोम्स रहते हैं और लीडिंग स्टेट है इसकी इंडिया में यूपी, और हरियाणा की बात करें तो सबसे ज़्यादा हॉर्सेज हैं गुरुग्राम में और सबसे कम है पंचकुला में। नेक्स्ट है इसका रिसर्च सेंटर जो कि है N R C E research centre of equines, जो कि हिसार में 1985 में बना था। इसकी साउंड को बोलते हैं नेइंग और इसके हाउस को बोलते हैं स्टेबल। इसकी 4 से 7 दिन की इसकी हीट रहती है, ड्यूरेशन रहता है हीट का, और इसका जो सीमन है उसका पीएच होता है 7.4। इसमें सबसे ज़्यादा ब्लड क्लॉटिंग टाइम रहता है 11.5 मिनट्स का, और इसका जो आरबीसी का लाइफ स्पैन है वो भी सबसे ज़्यादा है बाकी सारे एनिमल्स में, जो कि रहता है 142 150 डेज़ का, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो बेस्ट ब्रीड जो है हॉर्स की वो काठियावाड़ी होती है। जो सबसे इंटेलिजेंट ब्रीड है हॉर्स की वो मानी जाती है मणिपुरी, और ये यूज की जाती है गेम्स में, जैसे कि पोलो हो गया, रेसिंग, और ये आर्मी में भी यूज की जाती है इस ब्रीड को। नेक्स्ट है dental star is found in horses. जो हॉर्सेज की जो माउथ कैविटी होती है उसमें डेंटल स्टार प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट है act of mating is called covering and parturition is called foaling. अब हम, अ, डिस्कस करते हैं some points of camel. Camel में हमने पहले पढ़ा है 74 क्रोमोसोम्स होते हैं और इसका साइंटिफिक नाम होता है कैमेलस ड्रोमेडेरियस, जो कि सिंगल हम्प्ड कैमल का नाम है। और जो डबल हम्प्ड कैमल होता है उसका साइंटिफिक नाम है कैमेलस बैक्टीरियंस। इंडिया में सबसे ज़्यादा कैमल्स मिलते हैं राजस्थान में, हरियाणा में बात करें तो सिरसा में, और सबसे कम मिलेंगे हरियाणा में अम्बाड़ा में। कैमल्स को स्लो ब्रीडर भी बोला जाता है क्योंकि ये एक प्रोजेनी प्रोड्यूस करते हैं पर 3 ईयर्स में, 3 साल में सिर्फ एक ही प्रोजेनी को ये प्रोड्यूस करते हैं, इसलिए इनको स्लो ब्रीडर भी बोला जाता है। इनकी साउंड को बोलते हैं ग्रंटिंग। और जो बेस्ट कैमल ब्रीड है वो है बीकानेरी, जो कि राइडिंग के लिए यूज की जाती है। जैसलमेरी ब्रीड जो है कैमल की वो कैमल डांस में यूज़ की जाती है, कैमल पोलो में यूज़ की जाती है और कैमल सफारी में भी यूज़ की जाती है जैसलमेरी ब्रीड को। नेक्स्ट पॉइंट हमारा Kharai is the swimming camel. जो खराई ब्रीड है कैमल की वही एक इकलौती ऐसी ब्रीड है पूरी वर्ल्ड में जो कि स्विमिंग कर सकती है। नेक्स्ट है camels are right horn ovulatory. Camels में जो राइट ओवरी होती है वो ज़्यादा फंक्शनली एक्टिव होती है लेफ्ट के कंपैरिजन में। नेक्स्ट है इसकी साउंड की साउंड को ग्रंटिंग बोलते हैं और इसके हाउस को सेड बोला जाता है। कैमल में जो मेटिंग होती है उसको लखाना बोलते हैं और पार्चुरेशन को काविंग बोला जाता है। अब बात करते हैं कुछ important points of pig. Pig का साइंटिफिक नेम है सस डोमेस्टिकस। इसमें 38 क्रोमोसोम्स होते हैं और ये इसकी लार्जेस्ट और जो हैवीएस्ट ब्रीड है उसको लार्ज वाइट यॉर्कशायर बोला जाता है। जो सबसे बेस्ट पोर्क ब्रीड है पिग की वो मिडल वाइट यॉर्कशायर है। अच्छा, पोर्क आपको पता ही होगा, पिग के मीट को बोला जाता है पोर्क। लैंड्रेस जो ब्रीड है पिग की वो प्रोड्यूस करती है हाईएस्ट क्वालिटी ऑफ बेकन। अच्छा, बेकन क्या होता है? बेकन भी पिग के मीट का एक टाइप होता है जो कि पिग की बैक से लिया जाता है।
नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्रिट या फिर रंट। ये क्या होता है? This is the smallest piglet in a litter. जब पिग फेरोइंग करता है तो उसके जितने भी बच्चे होते हैं उन बच्चों के ग्रुप को लिटर बोला जाता है और उनमें सबसे ज़्यादा जो कमज़ोर होएगा, जो सबसे ज़्यादा छोटा होएगा, उसको क्रेट या फिर रंट बोला जाएगा। आगे है साउंड इज़ ग्रंटिंग, पिग की जो साउंड होती है उसको ग्रंटिंग बोलते हैं। और हाउस इज़ स्टाई, जो इस पिग का हाउस होता है उसको स्टाई बोला जाता है। नेक्स्ट है एक्ट ऑफ मेटिंग और parturition is called coupling and farrowing. जो मेटिंग है उसको कपलिंग बोलते हैं और जो पार्चुरेशन होती है पिग की उसको फेरोइंग बोलते हैं। चलिए अब हम डिस्कस करते हैं कुछ important points of sheep. Sheep का साइंटिफिक नेम है ओविस एरिस और इसमें क्रोमोसोम्स होते हैं, इसमें क्रोमोसोम्स होते हैं गाइज 54। यहाँ पे मिस टाइप हो रखा है ये 50 नहीं 54 क्रोमोसोम्स होते हैं सीप में। नेक्स्ट पॉइंट है yellow wool breed is Nali. जो नाली ब्रीड है वो येलो वूल प्रोड्यूस करती है। नेक्स्ट है हाई डिजीज रेजिस्टेंस जो है ब्रीड उसको मारवाड़ी बोलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारा Nellore is the tallest breed. जो नेलोर है वो सबसे टॉलेस्ट है बाकी सारी ब्रीड्स में और ये बेस्ट मटन प्रोड्यूस करती है और इसको गोट लाइक सीप भी बोला जाता है। ये सीप की एक ऐसी इकलौती ब्रीड है जो कि गोट की तरह दिखती है, यानी कि इस ये वूल प्रोड्यूस नहीं करती। नेक्स्ट है स्मॉलेस्ट ब्रीड जो है सीप की उसको मांड्या बोलते हैं। पेल्ट होता है, पेल्ट क्या होता है वैसे तो पेल्ट होती है स्किन ऑफ रैबिट, उसको पेल्ट बोला जाता है। जो पेल्ट है वो ऑब्टेंड किया जाता है काराकुल सीप से। काराकुल सीप से कैसे ऑब्टेंड किया जाता है ये? क्योंकि जो काराकुल सीप है वो फर प्रोड्यूसिंग ब्रीड है, इसकी जो इसमें वूल नहीं आती, इसमें फर आते हैं, इस वजह से इसको फर प्रोड्यूसिंग ब्रीड बोला जाता है और इसमें से पेल्ट हम ऑब्टेन करते हैं जो कि रैबिट की स्किन के जैसा ही होता है। नेक्स्ट है act of mating and parturition is tupping and lambing. Act of mating जो है सिप में उसको टपिंग बोलते हैं और पार्चुरेशन को लैम्बिंग बोला जाता है। नेक्स्ट है Chokla breed of sheep is known as Indian merino, जो कि रोमन नोज होता है इस ब्रीड में, चोकला ब्रीड में इसको इंडियन मेरिनो बोलते हैं और इसका रोमन नोज होता है। नेक्स्ट है मालपुरा प्रोड्यूसेज थिकेस्ट वूल, जो मालपुरा ब्रीड है वो थिकेस्ट वूल प्रोड्यूस करती है। नेक्स्ट है Gaddi is the excellent climber, जो गद्दी ब्रीड है वो एक्सेलेंट क्लाइंबर होती है, ये मोस्टली पहाड़ी इलाके में मिलती है और पहाड़ों के ऊपर ही रहती है ये ब्रीड। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। अब हैं कुछ पॉइंट्स गोट्स के बारे में। गोट का साइंटिफिक नेम आपको पता ही होगा, कैप्रा हिरकस है। इसमें 60 क्रोमोसोम्स होते हैं, सेम एज कैटल। अच्छा, जो इसका सीमन है उसको डाइल्यूट करने से पहले वॉश किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा अंगोरा ब्रीड जो है उसको सीप लाइक गोट बोला जाता है। ये एक ऐसी गोट ब्रीड है जो कि सिप के जैसे दिखती है, या फिर ये ऐसे भी कह सकते हैं हम, it is the mohair producing breed. ये एक इकलौती ऐसी ब्रीड है जो मोहेयर प्रोड्यूस करती है।
नेक्स्ट पॉइंट हमारा जमुनापुरी जो है वो largest and most majestic beautiful breed है गोट्स की। जो जमुनापुरी है वो सबसे ज़्यादा सुंदर ब्रीड है गोट्स में और ये सबसे ज़्यादा बड़ी भी है, लार्जेस्ट। नेक्स्ट पॉइंट हमारा king of goats is Toggenburg and queen of goats is Saanen. ये किंग ऑफ गोट है वो टोगनबर्ग है और क्वीन है जो गोट्स की उसको सानेन बोला जाता है। जो सानेन ब्रीड है उसको मिल्क क्वीन भी बोला जाता है गोट में। नेक्स्ट है हमारा पॉइंट, एक्ट ऑफ मेटिंग जो है गोट्स में उसको सर्विंग बोलते हैं और पार्चुरेशन को बोलते हैं गोट्स में किडिंग। जो साउंड होती है गोट्स की उसको ब्लीटिंग बोला जाता है और गोट्स का हाउस होता है उसको पेन बोलते हैं। नेक्स्ट है पासमीना प्रोड्यूसिंग गोट ब्रीड जो है वो है चेगू एंड चांगथांगी। नेक्स्ट है Kangeyam is known as the pride of Tamil Nadu, ये भी गोट की ही ब्रीड है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा एंग्लो नूबियन ब्रीड जो है उसको जर्सी ऑफ गोट भी बोला जाता है।
ओके गाइज, आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इस चैनल पे LPM सब्जेक्ट का एक पार्ट 3 और आएगा जिसमें ऐसे ही कुछ वन लाइनर पॉइंट्स को डिस्कस किया जाएगा। तो मेक श्योर कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब रखें। Thank you.